स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश में। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं अंकुश वाजपेयी। महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लग चुका है। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की सिफारिश की थी, जिसकी राष्ट्रपति ने मंजूरी दे दी है। 24 अक्टूबर को राज्य में चुनाव के परिणाम आए थे, लेकिन बीजेपी शिवसेना के बीच बात नहीं बन पाई। उसके बाद शिवसेना एनसीपी सरकार बनाने को लेकर आगे आए, लेकिन यहां भी गठबंधन की खबरें फेल होती नजर आई। हालांकि तय समय के भीतर शिवसेना सरकार बनाने के लिए कांग्रेस का समर्थन नहीं जुटा पाई। इसके बाद शिवसेना के जो नेता थे उन्होंने राज्यपाल से मुलाकात कर दो और दिन का समय मांगा, लेकिन राज्यपाल ने इससे इनकार कर दिया। वहीं मामले में शिवसेना ने सुप्रीम कोर्ट में भी अपील की है। इसी पर आज चर्चा करेंगे, उससे पहले एक रिपोर्ट देखिए। महाराष्ट्र में सत्ता के संघर्ष के बाद आखिरकार राष्ट्रपति शासन लग गया। राज्यपाल ने कैबिनेट को राष्ट्रपति शासन लगाने सिफारिश भेजी थी। इसके बाद मोदी कैबिनेट ने राज्य में राष्ट्रपति शासन पर फैसला लेते हुए इसकी सिफारिश राष्ट्रपति को भेजी। हालांकि शिवसेना ने सुप्रीम कोर्ट का रुख कर लिया है। दूसरी तरफ कांग्रेस ने राज्यपाल के फैसले को राजनीति से प्रेरित बताया। किसी भी दल को बहुमत न मिलने के चलते 24 अक्टूबर के बाद से राज्य में सरकार का गठन नहीं हो पाया था। बीजेपी और शिवसेना दोनों को राज्यपाल सरकार बनाने के लिए बुला चुके थे और उनके मौके खत्म हो चुके थे।
देखिए, राज्यपाल ने सभी दलों को पर्याप्त मात्रा में समय दिया। कोई भी दल बहुमत सिद्ध करने के आंकड़ा पेश नहीं कर पाया। चाहे शिवसेना की बात की जाए, चाहे एनसीपी की बात की जाए, उनको भी समय दिया गया, पर कहीं ना कहीं वो अपना समर्थन अन्य दलों का पत्र पेश करने में सफल नहीं हुए। राज्यपाल ने राष्ट्रपति शासन की सिफारिश की है। आज ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति शासन लग गया तो आगे सरकार बनने की संभावनाएं खत्म हो गई। अगर किसी दल को लगता है कि उसके पास बहुमत है तो वो बात करे आगे आके। पर मुझे लगता है कि जिस तरह से एनसीपी, कांग्रेस एक दूसरे को पत्र नहीं दे रहे, कहीं ना कहीं एक, एक से बड़ा होने का सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हैं और शिवसेना उनके बीच में फंसी हुई है, तो मुझे लगता है कि ये जो हॉर्स ट्रेडिंग की स्थिति बन रही थी उसको देखकर राज्यपाल महोदय ने जो निर्णय लिया वो स्वागत योग्य है।
इससे पहले जब शिवसेना ने राज्यपाल से सरकार बनाने के लिए दो दिन का और वक्त मांगा तो उसे अस्वीकार कर दिया गया था। इसी आधार पर राज्यपाल ने एनसीपी की मांग को अस्वीकार कर महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाने की kendra sarkar को सिफारिश की थी। महाराष्ट्र में भाजपा के 105 विधायकों के साथ सबसे बड़ी विधायक संख्या वाली पार्टी के सरकार के गठन में असमर्थता जाहिर करने के बाद शनिवार से ही सियासी पारा गर्म था। रविवार को राज्यपाल ने छप्पन विधायकों के साथ शिवसेना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया था, लेकिन पार्टी कांग्रेस और एनसीपी से समर्थन के पत्र उपलब्ध नहीं करवा सकी। गौरतलब है, महाराष्ट्र की दो अठासी सदस्यीय विधानसभा में शिवसेना के पास छप्पन सीटें हैं, जबकि एनसीपी और कांग्रेस के पास चौवन और चवालीस सीटें हैं। और राज्य में सरकार बनाने के लिए इच्छुक किसी भी दल या गठबंधन को विधानसभा में बहुमत साबित करने के लिए कम से कम 145 विधायकों के समर्थन की जरूरत होगी। Desk report, DNN. तो निश्चित तौर पर फिलहाल महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लग चुका है। बहरहाल 145 विधायक बहुमत के लिए चाहिए होते हैं और निश्चित तौर पर एक लंबा याराना दोस्ती का जो चला आ रहा था महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना का, वो टूटा। ढाई ढाई साल के फॉर्मूले पर बात नहीं बनी, उसके बाद शिवसेना ने एनसीपी का रुख किया और जाहिर है कि कांग्रेस, ये खबरें भी निकलकर सामने आई कि कांग्रेस बाहर से समर्थन कर सकती है, लेकिन वो रणनीति भी फेल होती नजर आई। अब आगे क्या कुछ देखने को मिल सकता है महाराष्ट्र में, इसी पर चर्चा करेंगे। तीन मेहमान स्टूडियो में चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ महेश शर्मा जी बीजेपी प्रवक्ता जुड़ चुके हैं, जितेंद्र मिश्रा जी कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हैं और हमारे साथ राजेश कानूनगो जी जुड़े हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। तीनों का बहुत बहुत स्वागत है dnn पर। राजेश जी, मैं शुरुआत आपसे करूंगा। महाराष्ट्र में 24 तारीख जब चुनाव के परिणाम निकलकर सामने आए 24 अक्टूबर को, उसके बाद से ही जो सियासी बाजार गर्म चला, किसकी पार्टी सत्ता में काबिज होगी, गठबंधन की बात कर लें, ये घटनाक्रम जो चलता आया इस पर विराम फिलहाल, अभी तो फिलहाल कहा जा सकता है कि विराम लगा है, चूंकि राष्ट्रपति शासन फिलहाल वहां पर लागू होने की खबरें आ रही हैं। लेकिन जहां तक राज्य की बात है, आगे क्या कुछ घटनाक्रम देखने को मिल सकता है और क्या कुछ विकल्प दिखाई देते हैं अगर गठबंधन की बात करें, चाहे एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना की हो तो? राजेश जी, राजेंद्र जी।
जी, सबसे पहले मैं ये स्पष्ट करूं कि जो जनादेश मिला था वो शिवसेना और कांग्रेस के गठबंधन को, शिवसेना और भाजपा के गठबंधन को स्पष्ट रूप से मिला था।
जी, बी जी। जी।
इन्होंने अपना धर्म नहीं निभा पाए शिवसेना के अड़ियल रवैये के कारण।
जी। हम्म। हम्म।
और ये जो पूरा घटनाक्रम आज हम अभी देख रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं यदि कहा जाए तो शिवसेना में के जो चीफ हैं उनके राजनी-, राजनीतिक सोच में अपरिपक्वता स्पष्ट रूप से झलक रही है।
हम्म।
जहां पर भी राजनीति में इतना कड़ा स्टैंड लेकर के कभी भी पॉलिटिक्स नहीं की जा सकती है।
हम्म।
और उसमें स्पष्ट ये था कि इनके पास इतना बहुमत नहीं था, बड़ी पार्टी के रूप में ये उभरे नहीं थे। भाजपा को ज़्यादा 105 सीटें मिली थी, इनके पास मात्र 56 थी, और इधर उधर के सब मिला लें यदि जो ये कह रहे हैं तो 64 थी।
पाँच।
तो उसमें ये जो चीफ मिनिस्टर के लिए अड़े, इसके बाद से ही जो है घटनाक्रम पूरा शुरू हुआ। वैसे बड़ी पार्टी होने के नाते चीफ मिनिस्टर का अधिकार भाजपा को बनता है और वो इन्होंने देने से इनकार कर दिया कि नहीं, cm तो हमारा होगा। अब इन इतनी कड़क स्टैंड लेने के बाद निश्चित रूप से इनके पास कोई स्पष्ट फार्मूला दिमाग में होगा जो इनको ये तय करके बता देगा। इन्होंने मात्र इस आधार पर कि एनसीपी और कांग्रेस का हमको समर्थन मिल जाएगा, तो उस दिशा में ये चुपचाप बैठे रहे और बहुत धीमी गति से इस अवधि में इन्होंने कार्य किया। निश्चित रूप से इस समय राज्यपाल ने जो है काम किया कि बगैर जब भाजपा ने कह दिया कि हम सरकार नहीं बना सकते और शिवसेना ने जब बुलाया तो उन्होंने वक्त मांगा, तो इतने दिन अपन क्या कर रहे थे कि वक्त मांगने की जरूरत पड़ गई आपको?
हम्म।
आपके पास पर्याप्त समय था, फिर भी उन्होंने कहा कि नहीं हम समय तो नहीं दे सकते, लेकिन आप प्रस्तुत कर दो आपके समर्थन के पत्र।
हम्म।
तो ये यदि ये नहीं कर पाए थे तो इनकी गलती है। और लेकिन दोनों जो दूसरे दल हैं, कांग्रेस और एनसीपी, इनको तो शुरू से ही ये कोई मैंडेट नहीं मिला था कि आपको सरकार बनाना है, तो वो तो अपने निश्चिंत थे कि भाई सरकार इनकी बन रही है, हम करेंगे। फिर भी गवर्नर ने एनसीपी को बुलाया। अब यहाँ ये कहा जा सकता है कि एनसीपी और कांग्रेस में कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। वो कांग्रेस के सामने ये स्थिति थी कि हम भाजपा शिवसेना को समर्थन नहीं दे सकते सीधे रूप में, हिंदुत्व का उनके ऊपर ठप्पा लगा हुआ है।
जी, बिल्कुल। हम्म हम्म।
लेकिन एनसीपी को देने में तो उनको कोई आपत्ति नहीं थी, तो इनको दे देना था। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम और ये दूसरे फंडे और जो सब कुछ उछाले जा रहे हैं, ये तो बाद में भी हल हो सकते थे। आप पत्र तो समर्थन का दे सकते थे, दोनों चीज दे देते तो अभी तक ये राष्ट्रपति शासन वाली नौबत नहीं आती।
हम्म।
लेकिन अब इसमें इस स्थिति में आ गए हैं तो, तो अब इसमें आगे कोई यदि हल निकलता है संवैधानिक रूप से तो आगे निकलेगा। अब ये लोग अभी भी साढ़े आठ बजे तक का समय है इनके पास, यदि ये पत्र दे दें तो समस्या हल हो सकती है, मेरा ऐसा सोचना है।
हम्म। जी मिश्रा जी, साफ तौर पर जिक्र किया यहाँ पर राजेंद्र जी ने कि माना कि कांग्रेस शिवसेना को समर्थन नहीं दे सकती थी, एजेंडा अलग है अगर ऐसा लगता है कांग्रेस को, लेकिन एनसीपी को तो दे सकती थी और बाद में जो पेच फंसते उसे आपसी बैठक करके सुलझा लिया जाता।
देखिए अंकुश जी, सवाल ये उठता है कि हम हमारे सिद्धांतों पर जो चल रहे हैं उनके साथ में जब सरकार बनाएंगे तो बात अलग होगी।
हम्म। ठीक,
इतनी छटपटाहट में कि अगर कोई हमसे समर्थन मांगे हम समर्थन दे दें और इसके बाद में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर चर्चा हो, मुझे लगता है कि एनसीपी के साथ जाने में जरा भी दिक्कत नहीं थी, लेकिन शिवसेना के सामने कम से कम एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर चर्चा तो हो जिसको लेकर के हम सरकार में जाएंगे।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस को विपक्ष में बैठने का जनादेश मिला है, उसको सिर माथे करके वो इस पे तैयार है कि हम एक जिम्मेदार विपक्ष की भूमिका अदा करेंगे।
लेकिन अगर कहीं कोई सरकार का ऑफर आता है तो सरकार से ज़्यादा जरूरी चीज़ है कि हम किन प्रोग्राम्स पे आगे बढ़ेंगे।
ठीक। ठीक।
देखिए, निश्चित तौर पर हमारी सोच सेक्युलर है, दूसरी पार्टियों की सोच सेक्युलर है नहीं है आपको मालूम है। उनके साथ बैठने से पहले बहुत जरूरी था कि हमें अपनी पार्टी के, अपने विधायकों के, अपने कार्यकर्ताओं की कम से कम विमर्श तो करना पड़ेगा कि हम किस प्रोग्राम के तहत शामिल हो जाएं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी की बात छोड़ दीजिए, वो पीडीपी के साथ शामिल हो जाती है क्योंकि उसको कॉमन मिनिमम प्रोग्राम से कोई लेना देना नहीं होता है, उन्हें सिर्फ सरकार में बैठना जरूरी होता है, इसलिए बेमौल गठबंधन कर लेते। इसलिए अगर कहीं कोई ऐसी स्थिति है तो अंकुश जी जरूरी है कि किन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे हम बात करेंगे, किन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे हम सरकार चलाएंगे, किन के लिए सरकार काम करेगी।
हम्म।
तो आज कांग्रेस एक ऐसी जिम्मेदार पार्टी है कि देश की सभी जातियां, देश के सभी धर्म बड़ी जिम्मेदारी की तरफ, उसकी तरफ, कांग्रेस की तरफ देखते हैं। तो हमारा ये फर्ज बनता है कि भले ही सरकार बने ना बने, हम शामिल हो ना हो, ये अलग बात है, लेकिन कम से कम जिन लोगों की जिम्मेदारी, जिन लोगों का ए, ए, हमारी तरफ विश्वास के साथ देख रहे हैं, उनको भी विश्वास मिली है जा सके। मुझे लगता है यही कारण है।
जी।
रहा महाराष्ट्र का और सवाल, तो महाराष्ट्र में जब साढ़े आठ बजे तक का समय एनसीपी को मिला हुआ है, तो फिर ये खबरें कहां से आ रही कि राष्ट्रपति शासन को मंजूरी मिल गई, राष्ट्रपति शासन को मंजूरी।
हम्म।
मुझे लगता है साढ़े आठ बजे तक इंतजार करना चाहिए था, इसके बाद कुछ भी होता। तो मैं समझ पा रहा हूं कि शायद ये साढ़े आठ बजे के बाद की ही खबरें हों।
जी नहीं, तेलंगाना में जो घटनाक्रम हुआ था वहां पर देखने में आया था कि आपके विधायकों की संख्या ज्यादा थी, उसके बाद भी आपने समर्थन दे दिया और cm कोई और बन गया। तो यहां पर कुछ अलग है क्या?
देखिए, नहीं, देखिए मैं आपको बताऊं, महाराष्ट्र की परिस्थितियों में हम चर्चा आज कर रहे हैं। अगर ऐसी बात तेलंगाना की हो, नहीं देखिए बिल्कुल तेलंगाना की बात होगी तो बात गोवा की भी आएगी, बात कर्नाटक की भी आएगी, बात मणिपुर की भी आएगी।
नहीं, सिद्धांतों की बात की।
दो सीटें लेकर के भारतीय जनता पार्टी आती और सरकार बना लेती। ऐसी सरकार बनाना होता तो हम शिवसेना के दरवाजे खड़े हो जाते जाके कि हम आपको समर्थन दे रहे, लेकिन नहीं, यहाँ सिद्धांत सरकार ना बने, हमको सरकार में शामिल ना हो, कोई चिंता की बात नहीं, लेकिन जो सिद्धांत हमारे हैं उन पर तो कम से कम खरा उतरे।
शर्मा जी क्या कहेंगे, साफ तौर पर इतना पुराना याराना महाराष्ट्र में टूटा, फिर आपके जो सच्चे साथी थे उन्होंने एनसीपी का रुख किया। जाहिर सी बात है कि अगर एनसीपी समर्थन दे भी देती तो भी वहां पर आंकड़े इतने जुट नहीं पाते, कांग्रेस का समर्थन जरूरी था, वो नहीं मिल पाया। आ, मिश्रा जी का तो यही कहना है कि हमारे कुछ उसूल है, कुछ सिद्धांत है, ऐसा नहीं कि जम्मू कश्मीर में पीडीपी का समर्थन लेकर हमने गठबंधन करके सरकार बना ली वहां पर।
बिल्कुल अंकुश जी, मैं दोनों विषयों पर बात करूंगा। मेरे मित्र ने जो सिद्धांत की बात कही है उस पर भी मैं आऊँगा। एक बात जो महाराष्ट्र के विषय में हम कर रहे हैं कि वहाँ पे एक दल की राजनीतिक हठधर्मिता के कारण, जैसा राजेंद्र जी ने भी बताया कि कहीं ना कहीं सरकार के गठन में अवरोध पैदा हुआ। स्पष्ट महाराष्ट्र की जनता ने गठबंधन को बहुमत दिया था।
हम्म।
राजनीतिक हठधर्मिता, महत्वाकांक्षा के चलते अगर वो ऐसी स्थितियां बनी हैं तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं वो ठीक नहीं है। ठीक दिशा में महाराष्ट्र की जनता के मैंडेट के खिलाफ जाकर अगर कोई विषय किसी दल ने भी तय किया है तो वो निश्चित रूप से उसका परिणाम भी उसको आगामी दिनों में भुगतना होगा। अब बात आई कांग्रेस के सिद्धांतों की, जिसकी बात मेरे मित्र अभी कर रहे थे। तो एक मशहूर कवि की दो लाइनें मुझे याद आ रही हैं। सारे महामिलावटियों का बेमेल गठबंधन हो गया, उसके बाद भी एक वर्ष में कर्नाटक में ठगबंधन फेल हो गया। क्यों फेल हो गया भाई कर्नाटक में ठगबंधन?
जी जी कर्नाटक जी जी।
आपने कर्नाटक में ज्यादा सीटें ली थी, आपने उसके बाद भी अड़तीस सीटें लेने वाले कुमार स्वामी, जिनको चुनाव में आपने पानी पी पी के कोसा था, उनको मुख्यमंत्री बना दिया। अरे बनाया था तो संभाल भी लेते। एक साल में ही आपका गठबंधन जो ठगबंधन के रूप में स्थापित था वो कहीं ना कहीं बेमेल और फेल हो गया। आज ये स्थिति है। ये अभी सिद्धांत की बात कर रहे थे, सिद्धांत तो कर्नाटक ने इनका दिखा दिया है, जनता के सामने उजागर कर दिया है। एक बात। दूसरी बात, कांग्रेस का तो स्थायी चरित्र रहा है इस प्रकार का, लगातार जहां जहां इन्होंने जिन सरकारों को समर्थन दिया है उन सरकारों को केंद्र से लेकर राज्य में गिराने का ही काम किया है। इतिहास उठा के देख लें आप अंकुश जी, इतिहास में ऐसे अनेक अनेक आपको उदाहरण मिल जाएंगे जहां कांग्रेस ने लगातार चुनी हुई सरकार को गिराने का, ब्लैकमेल करने का काम किया है। ये सिद्धांत की बात करते हैं। जहां तक बात है महाराष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में राज्यपाल ने सारे दलों को मौका दिया है। अगर एनसीपी मना करती और कांग्रेस दावा प्रस्तुत करती कि हम बनाने को तैयार हैं, तो राज्यपाल अपने संवैधानिक अधिकारों का उपयोग करते हुए सभी को, जो कि उनका एक दायित्व भी है, उसी दिशा में वो काम कर रहे हैं। महाराष्ट्र में अगर ऐसी स्थिति बनती है,
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि कांग्रेस दावा करे और शिवसेना समर्थन दे दे।
वो वो तो मुझे लगता है राज्य की परिस्थिति के अनुसार राज्यपाल जी को निर्णय करना है और वो कर भी रहे हैं अपने संवैधानिक दायरे में रहते हुए। लेकिन जहां तक बात है कि जिस प्रकार से ये गठबंधन की बात आ रही थी, तो ये ऐसा बेमेल गठबंधन है क्योंकि राज्यपाल के जो अधिकार हैं वो उनको ये भी कहते हैं कि राज्य में जब सत्ता की गठन की बात हो तो वहां पे स्थायित्व कैसे या कौन सा गठबंधन दे सकता है, कौन सा दल दे सकता है, ये सारी चीजें नंबर्स देखने के बाद कहीं ना कहीं राज्यपाल विवेक से निर्णय करते हैं।
जी
जब महाराष्ट्र में आज 20 दिन हो चुके हैं, 20 दिन से शिवसेना क्या कर रही थी, 20 दिन से एनसीपी क्या कर रही थी, भारतीय जनता पार्टी ने दूसरे, तीसरे और चौथे दिन में स्पष्ट कर दिया था कि भारतीय जनता पार्टी सरकार नहीं बनाने जा रही है, हमें विपक्ष में बैठने का मैंडेट मिला है। अगर ऐसा मानती है शिवसेना और ऐसे मानते हैं बाकी दल, तो हम अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं करेंगे। जहां तक बात आई अभी कि दो विधायक जहां होते हैं वहां हम सरकार बना लेते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। हमारे पास यदि वहां पे स्थायित्व देने की बात है, लोग हम पे विश्वास करते हैं, क्षेत्रीय दल हमारे साथ आते हैं, तो हम दो दो विधायकों के साथ भी सरकार बनाते हैं, क्योंकि राज्यपाल को यह भरोसा है कि राज्य के हित में यह सरकार स्थायी सरकार है।
ठीक है, अब
राज्यपाल को वहां पे भरोसा था, मेघालय हो, मणिपुर, जो भी उदाहरण ये देना चाहते हैं, मैं बहुत स्पष्ट कहूंगा, वहां के राज्यपाल ने ये देखा कि आप एक स्थायी सरकार दे सकते हैं, एक मजबूत सरकार दे सकते हैं जो पांच साल चलेगी, कर्नाटक जैसी उसकी स्थिति और हर्ष नहीं होगा, तब वो कहीं ना कहीं मौका देते हैं। गोवा में आप बात कर रहे थे, गोवा में आपने क्या किया, आपके पास विधायक थे, नंबर थे, आपको जाना चाहिए था। दिग्विजय सिंह जी वहां पे सनबात लेते रहे और उसके बाद राज्यपाल ने हमें मौका दिया तो आपने आपत्ति दर्ज कराई। तो ये कांग्रेस का स्थायी चरित्र है, सांप निकल जाता है, लकीर पीटती रहती है, लेकिन वास्तविकता यह है कि कांग्रेस का सिद्धांत से कोई लेना देना नहीं।
लेकिन शर्मा जी, ऐसा क्यों हो रहा है कि आपके जो पुराने साथी हैं राज्यों में, वो उनसे आपका जोड़ जो है मेल नहीं खा रहा है? महाराष्ट्र में एक उदाहरण हमने देखा शिवसेना का, और झारखंड की जहां तक बात है, यहां पर भी आपका जो सहयोगी दल है जो आपको समर्थन देता है ए जे एस यू आई, उससे भी कहीं ना कहीं सवाल उठ रहे हैं कि यहां पर भी गठबंधन नहीं जम पाएगा विधानसभा चुनाव में देखते हुए।
नहीं नहीं, झारखंड झारखंड की जहां तक आपने बात की है, झारखंड में अभी प्रत्याशियों पे चयन और चर्चा चल रही है।
हम्म जी।
लोक जनशक्ति पार्टी ने वहां पे हमसे सीट की डिमांड की थी, जो कि रामविलास पासवान जी की पार्टी है, और वो उस क्षेत्र में मुझे लगता है वहां पे वोटों के गणित को देखते हुए वहां पे जो स्थानीय हमारा नेतृत्व है वो निर्णय करेगा।
हम्म हम्म
लेकिन अगर सीटों के बंटवारे को लेकर कोई विषय है तो वो गठबंधन आपस में तय करता है। यहाँ महाराष्ट्र की जहां तक आपने बात की है तो ये केवल एक हठधर्मिता जिसे कहते हैं, अति महत्वाकांक्षा राजनीतिक, तो ये भी कहीं ना कहीं राजनीति में आ, मुझे लगता है जैसा अभी कहा कि अपरिपक्वता का आ, एक परिणाम छोड़ती है, तो वो आगामी दिनों में शिवसेना को समझ में आएगा।
जी। हम्म राजेंद्र जी, ये किस तरह की राजनीति कहेंगे देश में या प्रदेश में कि जब बिहार में चुनाव होते हैं उस वक्त लालू जी और नीतीश जी की पार्टी मिलकर सरकार बनाती है, उसके बाद कुछ घटनाक्रम घटित होता है तो इस्तीफा देते हैं नीतीश कुमार जी और बीजेपी के साथ गठबंधन कर सत्ता में आ जाते हैं। अलग अलग घटनाक्रम देखने को मिल रहे हैं। क्या लगता है कि वाकई में राजनीतिक पार्टियां जनता की, समाज की भलाई चाहती हैं तो फिर इस तरह का ये जो बेमोल बे, बेजोड़ गठबंधन होता है वो बनता ही क्यों है? क्योंकि नीतीश कुमार जी का जहां तक सवाल है, पहले भी दो बार वो ऐसा कर चुके थे और बिहार में जब चुनाव हुए, परिणाम आए तो लालू जी के साथ गए और उसके बाद अलग हुए और बीजेपी में शामिल हो गए।
राजनीति में सब कुछ क्षम्य है। एक जो दोहा है कि समर्थ को नहीं दोष गोसाई, जिसके पास बल है उसके साथ हम हैं और हम विजयी होंगे।
हम्म।
ये राजनीति की परिभाषा आज कल हो गई है। सिद्धांत वाली बात करना, सिद्धांतों की राजनीति की बात करना, ये किसी भी दल में अब कहीं पर भी आ, कहने को जरूर है, लेकिन कहीं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता इसमें।
हम्म।
यदि ऐसी स्थिति होती तो मैं सबसे पहले तो महाराष्ट्र के मतदाताओं के लिए दो बातें कहना चाहता हूं इसमें कि महाराष्ट्र के मतदाताओं ने ऐसा जनादेश दिया कि कोई आ, मतलब भाजपा और शिवसेना का गठबंधन सरकार बना ले, लेकिन इनके नहीं बढ़ने के बाद आज देश के सामने, महाराष्ट्र के सामने, देश के सामने ये स्पष्ट रूप से परिलक्षित हो रहा है कि राजनीतिक दल अपने अपने स्वार्थ के लिए किस तरीके से आगे पीछे हो रहे हैं और उनको जनता से कोई मतलब नहीं है। ये जो कुछ घटनाक्रम इसमें घटित होगा, जो भी इसका निर्णय होगा, उसमें सबसे ज़्यादा यदि प्रताड़ित कोई रहेगा तो वो महाराष्ट्र की जनता रहेगी।
जनता।
तो राजनीति के विषय में ये कहना कि आ, कौन इसके साथ चला गया, बाद में उसके साथ चला गया, ये तो जिधर हमको हमारा सुख मिलेगा, हमको ज़्यादा लाभ दिखेगा, उधर हम चले जाएंगे और उसके हिसाब से हम बता देंगे कि ये ये सिद्धांत हमारे इसके कारण हमने ऐसा किया, ये स्थिति थी तो हमने ऐसा डिसीजन लिया। तो ये राजनीति में कोई भी दल आज, चाहे वो भाजपा हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे और जो छोटे दल हैं, ये कोई डंके की चोट पर नहीं कह सकता कि हम अपने उस पर मुद्दों पर कायम हैं।
जी जी।
तो ये मेरा कहना है।
और मिश्रा जी, साफ तौर पर जहां तक महाराष्ट्र की बात है, आपने भी जिक्र किया कि हमारा शिवसेना का जो एजेंडा है, विचारधारा है, उससे मेलजोल नहीं बैठता है, लिहाजा हमें भी यहाँ पर आपत्ति है, लेकिन एक यही विकल्प फिलहाल बाकी रहता है अगर राज्य में सरकार बनाना है तो। मैं ये सवाल करना चाहूंगा कि अगर ये बेमूल बेमेल जोड़ अगर एक हो भी जाता है तो कर्नाटक का जो घटनाक्रम था, किस तरह से बाद में कुमार स्वामी सामने निकल कर आए और रोते भी नजर आए कि मुझे बहुत दबाव में काम करना पड़ रहा है कांग्रेस के, तो आपको लगता है कि अगर महाराष्ट्र में किसी तरह से ये गठजोड़ होता भी है तो ये समस्या नहीं होगी वहां की जनता के सामने? राजेंद्र जी ने भी जिक्र किया कि नुकसान जनता का।
अंकुश जी, अंकुश जी देखिए, जब कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे, साझा प्रोग्राम पे जब सरकारें बनाई जाती हैं तो हमको उन प्रोग्रामों पे चलना मजबूरी हो जाता है।
जी हम्म ठीक,
कोई भी शासन करने वाली पार्टी यदि उनसे अलग हटती है तो दबाव डालना हमारा कर्तव्य बनता है, कोई भी दल हो।
हम्म
लेकिन आप ये देखेंगे कि जैसे शिवसेना महाराष्ट्र की बात की जाए तो इतनी जल्दी हम सरकार बनाने को तैयार नहीं है जब तक कि सारे विषयों पर चर्चा ना हो जाए।
ठीक है,
आपका क्या एजेंडा रहा है अभी तक काम करने का छिपा हुआ नहीं है। किन राजनीतिक दलों के साथ आपने गलबैयां की है, छिपा हुआ नहीं है। आपको सुधरना पड़ेगा, आपको इस बात का भरोसा देना पड़ेगा कि इस संविधान की मूल भावना के अनुरूप सरकार चलाई जाएगी, हम आपके साथ आ जाएंगे। लेकिन अगर आप कहो कि साहब समर्थन दे दो, बाद में बात कर लेंगे, तो मुझे लगता है ये कहीं से सही नहीं होगा।
हम्म
आज भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने के लिए जिस तरह शिवसेना पर दबाव डाल रही थी, जिस तरह से उसकी सारी मांगों को झुटला रही थी, आज एक राजनीतिक जिम्मेदार दल अगर कह रहा है कि हमारे बीच में ये बात हुई थी, लेकिन आज क्या आपने सहयोगी के साथ में सरकार बनाई, बनाने के प्रयास किया, साथ में चुनाव लड़े, अगर कुछ सीटें कम आ गई तो उसको इस तरह से आप नकारने की कोशिश कर रहे हैं, तो कम से कम उनके साथ में बैठना था। अभी मैं भारतीय जनता पार्टी के मित्र को सुन रहा था, सारी चीजें कही कि स्टेबल सरकार देंगे, ये देंगे, ये भारतीय जनता पार्टी का चरित्र यहाँ विश्लेषण करने से सुधर थोड़े जाएगा। आपने देखा है कैसी सरकारें बनाते हैं, बेमेल गठबंधन की बातें जो कर रहे हो वो आप ये इनसे पूछिए। भारतीय जनता पार्टी, पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी का क्या साथ था साहब जो आपने सरकार बना ली? सिर्फ एक सत्ता का मोह था आपका। आप इतने दिनों सरकार में शिवसेना के साथ रहे, अरे ढाई ढाई साल का अगर कोई फार्मूला आया था तो आप उसमें शामिल कर लेते। आप सरकार में मंत्रिमंडल को लेकर के जो चर्चाएं चल रही थी, लेकिन नहीं, अहम क्योंकि हम दो लोग जो हैं वो देश है, वही राजनीतिक दल है। जहां जहां संगठन कमजोर पड़ा है वहां इस तरह की स्थिति आई।
हम्म
और महाराष्ट्र में हमने देख लिया, आप देखिए कितना पुराना गठबंधन था शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी का, लेकिन हठ धर्म था कि सरकार बनाएंगे तो हम बनाएंगे।
जी
अरे जब हम मिनिमम कॉमन प्रोग्राम के साथ गठबंधन करते हैं तो निश्चित है किसी की सीटें कम आती, किसी की सीटें ज्यादा आती, लेकिन इसका सम्मान तो करना चाहिए। जिस तरह से बेइज्जती शिवसेना की महाराष्ट्र के अंदर हो रही है, निश्चित तौर पर उसको ये कदम उठाना चाहिए था। लेट हो गई, उसको पहले भी ये कदम उठा लेना था।
जी शर्मा जी कुछ कहना चाह रहे हैं?
देखिए, मेरे मित्र ने जो बात कही कि साहब भारतीय जनता पार्टी अहंकार से परिपूर्ण है, तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी का अहंकार का जवाब तो इनको मिल चुका है, जिस प्रकार से लोकसभा चुनाव के परिणाम आए हैं।
नहीं, ये इसीलिए आया क्या अहंकार कि जवाब मिल चुका है, लोकसभा चुनाव से पहले सब एक हो गए थे, फिर भी मोदी जी को नहीं हरा पाए।
नहीं नहीं, किसी प्रकार का कोई अहंकार नहीं, हमारे जनप्रतिनिधि पूरी विनम्रता से जाते हैं, ये इनके आरोप हो सकते हैं। अहंकार अंकुश जी बहुत स्पष्ट दिखता है और आंतरिक लोकतंत्र भी बहुत स्पष्ट दिखता है।
नहीं, दो सांसदों से शुरुआत हुई थी, अब तो 303 अपने खुद ही के दम पर ले आए, तो इसलिए घमंड आया।
मां के बाद अरे एक पुत्र, एक पुत्र, एक पुत्र मोह में पूरी पार्टी को दांव पे लगा देना कैसे हो सकता है, ये हम देख सकते हैं पूरे लोकसभा चुनाव के परिणामों में।
हम्म
पुत्र मोह ने निश्चित रूप से पार्टी का बंटा ढार कर दिया है। सोनिया जी के बाद राहुल जी, राहुल जी के बाद सोनिया जी।
यहां पर देश की बात हो रही, प्रदेश की बात हो रही है अब तो।
ये मैं दोनों बातें कर रहा हूं, पार्टी लाइन तो एक ही चलेगी ना पूरे देश में।
हम्म
जब एक पुत्र मोह ये इस, इस प्रकार की पराकाष्ठा पर पहुंचता है कि देश को भी दांव पे लगाने से नहीं चूकते राजनीतिक दल, तब ये स्थितियां बनती हैं। चाहे महाराष्ट्र की बात करूं चाहे देश की बात करूं, दोनों दलों की एक जैसी स्थिति है।
यहां पर नहीं, यहां पर तो कांग्रेस का कहना है कि राज्यपाल ने आ, कहीं ना कहीं यहां पर नाइंसाफी की है। जब साढ़े आठ बजे तक का वक्त दिया था तो पहले पहले जी हाँ
किसी प्रकार बिल्कुल अभी भी है वो वक्त, अभी राजेंद्र जी ने भी बताया और मेरे पास जो सूत्र है उनकी जो जानकारी है, साढ़े आठ बजे तक का वक्त एनसीपी को दिया गया है।
हाँ।
आप यदि पत्र सौंपेंगे जिसके भी समर्थन में, चाहे शिवसेना, कांग्रेस या फिर स्वयं एनसीपी के समर्थन में कि हमारा मुख्यमंत्री हो, क्योंकि अभी तो ये बंदर बांट की लड़ाई है, इतना आसान नहीं है। जिस प्रकार से ये बेमेल गठबंधन होने की बात कह रहे हैं, तो वो सारे जितने भी गठबंधन इस देश में हुए हैं उन सब के हर्ष हम सब ने देखे हैं। मेरे मित्र पीडीपी की बात कर रहे थे, हमने अगर जम्मू कश्मीर में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत सरकार बनाई और जब बात आई कि वहां पत्थरबाजों पे कार्रवाई नहीं होगी, जब बात आई कि आंतरिक सुरक्षा आप नहीं बढ़ा सकते हैं, तब दो मिनट हमने इस बात को नहीं सोचा और तत्काल सरकार कुर्बान कर दी। ये वो भारतीय जनता पार्टी है। जब आप उन्नीस सौ बानवे में तीन सौ छप्पन का उपयोग करके भारतीय जनता पार्टी की सरकारें बर्खास्त करने का काम करते हैं, तो हमने तो राम के नाम पे अपनी वो तीन तीन सरकारें भी कुर्बान की है। ये किस प्रकार की हमसे बात करेंगे? हमने अगर किसी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का उल्लंघन हमारी इस गठबंधन के सहयोगी ने किया है तो उसको उसका परिणाम भी भुगतना पड़ा है, चाहे वो पीडीपी हो, चाहे वो शिवसेना हो, चाहे वो अन्य कोई क्षेत्रीय दल हो, क्योंकि जो जनता के हित में हमने जनता से वादे चुनाव में किए थे वो हमारे लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है।
हम्म।
उसके आधार पर हम जनता की सेवा करने जाते हैं। कांग्रेस की तरह जिस प्रकार का काम होता है कि 10 जनपद से केवल परिवार से सरकार चलेगी, परिवार से पार्टी चलेगी, ये भारतीय जनता पार्टी में संभव नहीं है। ये दो लोगों की बात करते हैं, ये 11 करोड़ लोगों का परिवार है जो एक जाही चलता है, सामूहिक नेतृत्व में चलता है, सामूहिक निर्णय करते हुए चलता है और कदम ताल से चलता है।
ठीक। चलिए, बहरहाल समय की कमी है, आप सभी मेहमानों का चर्चा में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो निश्चित तौर पर महाराष्ट्र में आने वाले वक्त में क्या कुछ घटनाक्रम निकलकर सामने आता ये भी देखना दिलचस्प होगा, चूंकि किसी भी दल की जहां तक बात है स्पष्ट बहुमत नहीं है, चूंकि जाहिर सी बात है कि बीजेपी और शिवसेना ने गठबंधन के तौर पर यहां पर चुनाव लड़ा था और जब सीटें निकलकर सामने आई तो दोनों ही पार्टियां अपनी अपनी मांगों को लेकर अड़ी रहीं और एनसीपी से भी शिवसेना की बात नहीं बनी, जिसके बाद ये फिलहाल घटनाक्रम निकलकर सामने आया है। चले फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही। dnn पर खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार।